हेलो फ्रेंट्स वेलकम तू टेक्नोइंजिट और टेक्णिकल ट्रेनिग जमसेद्पूर जारकन लगूज यह लूं की आप सभी जानते हैं के टेक्नोइंजिउट कमीटेड है अपने लाइब को कन्टीनिउस ली अपगरेड करने के लिए विदडि टेक्निफकली चेंड़ तो आज मैं आपको इस training institute में के lab में खास करके instrumentation के lab में जो नया test equipment आइड किया गया है उसके बारे में बताऊंगा और उसे दिखाऊंगा कि नया brand एक नया test equipment आया है और वो कौन सा instrument है तो उस test equipment को देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए और इस video को अंतक देखे और आप इस video के माधियम से इस training institute के lab को भी देख सकते हैं जहां पे बहुत सारा instruments लगा हुआ है यही कितना सारा instrument ही इस training institute को one of the best training institute बनाता है और तो चलिए देखते हैं कि कौन सा test equipment आया है पहली बात आपको यह भ्यान में रखना चाहिए कि अगर आप तहीं पर training कर रहे हैं तो वहाँ का lab अच्छा होना बहुत जरूरी है अगर lab अच्छा होगा तो आपको अच्छा hands on practical training मिलेगा अगर hands on practical training ज्यादा से ज्यादा मिलता है तो आपके अंदर में confidence आएगा skilled आएगा और उस confidence के बलबूते पर किसी भी company में interview दे सकते हैं और थाम भी कर सकते हैं तो आईए हम लोग देखते हैं कि कौन सा equipment आया है तो यहाँ पर जो नया equipment आया है actually हमारे lab में एक चीज का कमी था almost सारा कुछ है hard communicator है और सभी तरह के test equipment है बट एक चीज का कमी था वो था dead weight tester तो उसको भी आज हम लोगों ने पूरा कर दिया है और यह नया dead weight tester आया है तो जो जिस dead weight tester पे हमारे जो students हैं उनको training दिया जाएगा और उमीद है कि इस dead weight tester से training प्राप करने के बाद उन्हें बहुत benefits हासील होगा तो यह हमारा dead weight tester है brand new dead weight tester आया है तो इसमें बहुत सारा weights है छोटा छोटा weights रखा हुआ है और जैसे इसमें भी आप देख सकते हैं इसके अंदर में भी बहुत सारा weight है और यह पूरा अच्छे से transportation के लिए अच्छे से इसको packet pack किया गया है तो हम लोग थोड़ा सा वीडियो को cross करेंगे और उसके बाद इसको पहले बाहर निकालेंगे और उसके बाद आपको फिल से दिखाएंगे तो माई फ्रेंट जैसा कि आप देख सकते हैं कि एक नया brand new dead weight tester है जो इस training institute में मंगाया गया है यहां के students को training देने के लिए हमारा ये मकसद होता है कि हम ज़्यादे से ज़्यादा अपने students को hands on practical training दे क्योंकि हमारा ये मानना है कि अगर students को ज़्यादा से ज़्यादा hands on practical training मिलता है तो उनके अंदर में confidence आता है competency आता है जिसके बिना पर वो किसी भी company में जाकर interview दे सकते हैं और individually, independently काम भी कर सकते हैं और हमारे students बहुत सारे आज तक जिनको हमने training दिया है बहुत सारे student इंडिया में almost company में काम भी कर रहे है तो चले इसको open करते हैं इसको setup करना पड़ेगा setup करने में थोड़ा सा ये लगता है तो सबसे पहले इसको open कर लेते हैं और और भी एक instrument आया है वो भी इसके बाद हम आपको दिखाएंगे फिर जब हमारे students लोग इस पर practical करेंगे तो practical का भी video बना के आप लोग से जरूर share करेंगे कि किस तरह से practical हमारे students कर रहे हैं अगया है अगया है अगया है है और चलिए देखे हैं इसमें क्या भेजा है अगया है उन्होंने तो अगर आप instrumentation का training करने का सोच रहे हैं तो यह training institute आपके लिए based होगा क्योंकि यहाँ पर 100% practical training दिया जाता है हर हमारा जो instrumentation में चार main process variable है pressure, temperature, level और flow इन सब के ओपर भी training दिया जाता है तो इसका हमको सबसे पहले instruction manual देखना पड़ेगा इसका assembling कैसे होगा ठीक है तो यह labeling करने के लिए इसका चार leg है के लिए इसे कारे इसका है के. तो आप लोग देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर इसका लेख को फिट किया जाता है और उसके बाद इसको लेबलिंग भी करना पड़ेगा अज़ेस्ट करके इसको लेबलिंग करना पड़ता है यह इसका पिस्टन है थोड़ा भारी है लेबलिंग देख लेते हैं इसका यह थोड़ा और टाइट होगा लेग जो है चार लेग हम लोग इंस्टाल कर दिये हैं तो यह आप स्टैंड हो चुका है अब हमको क्या करना है इसका पिस्टन का जो असेंबली है वो लगाना है य reuse का पिस्टन का एसेंबली है हम सब्सक्राइब करएंगे बाद मेंस वह हम लोग आराम से टैट करेंगे और फिर जब इससे टेस्ट किया जाएगा तो जरूर आपको हम लोग इसका वीडियो बना के शेयर करेगे इसके साथ में इंस्टक्शन मैनुवल दिये गिया है और और जो इसमें लगेगा वो भेजा गिया है यह हैंडल है इसका तो यहां पर एक इस्पिट लेवल भी है तो इस्पिट लेवल से हम लोग इसका लेवल मेजर्मेंट भी कर सकते हैं कि यह सही से है के नहीं दो इधर थोड़ा उठेगा, हम लोग उठाते हैं, ओके तो इस पुरिट लेवल से यह अब लेवल हो गया है, यह इसका हैंडल है, इसको इसमें connect कर देते हैं हैंडल को, ओके और इसको इधर ले लेते हैं, ताकर इसको भूमाने में पड़े, तो यहाँ पर एक handle इधर लगा दिया जाता है इसको spanner वगरे से हम लोग बाद में tight करेंगे spanner दिया गिया है तो spanner से अगर tight करना हो तो हम लोग इसको tight भी कर सकते है side ओके इसमें छोटा spanner नहीं दिया गिया है तो यह हो गया आपका यह आपका puller है gauge के लिए अगर आपको gauge वगरा कर रहे है तो उसका needle निकालना है तो gauge का puller है ठीक है उसके बाद यह आपका यह spanner है आपका built strip trap का तो इससे आप gauge का dial वगरा open कर सकते हैं ठीक है बहुत सारा fitting दिया गिया है fitting जैसे हमको अगर कोई gauge connect करना है उसका connection port अलग है जैसे BSP का है, NPT का है तो यह सारा fitting दिया गिया है यह fitting यहाँ पर connect होगा इसके साथ में और उसके बाद जो भी आपका जैसे हमारे पास जो gauge है pressure gauge है वो NPT है half inch का तो हम half inch का NPT fitting यहाँ पर connect कर देंगे तो इसको connect करने से पहले हम वे तो हम लोग को half inch NPT का connect करना था तो half inch NPT वाला connect कर लेते हैं ताके हमारा जो pressure gauge है वो इसमें easily connect हो जाए तो यह सारा हो गया अब हम लोग तो आप लोग देख सकते हैं कि यह एक नया brand new dead weight tester आया है ताके हमारे students को dead weight tester से कैसे pressure transmitter या pressure gauge को calibrate किया जाता है उसका भी training मिल जाए और जब वो plant में जाए तो काम करने में उनको कोई difficulties ना हो तो अगर आप instrumentation का training करने के सोच रहे हैं तो यह training institute आपके लिए based होगा क्योंकि यहाँ पर 100% practical training दिया जाता है यहाँ पर training props करने के बाद आपके अंदर में इतना confidence आ जाएगा कि आप किसी भी company में जाकर अराम से interview दे पाएंगे और काम भी कर पाएंगे थैंक्स पोर वाचिंग पाईए मैं आपको बताता हूँ के इस training institute में कौन-कौन सा training कराया जाता है इस training institute में बहुत सारे students जैसे के metric, intermediate, graduate, ITI, diploma, BE, BTEC के qualification को देखते हुए बहुत सारे short term certified training कराया जाता है जैसे के PLC and SCADA programming Instrumentation and Automation Engineer Electrical and Automation Engineer Instrument technician Electrical technician Fire alarm technician HBSE Engineer HBSE technician BMS technician BMS operator CCTV technician CCTV operator Industrial safety Mechanical engineer Mechanical technician Mechanical feeder Welder Land surveyor Civil foreman AutoCAD draftsman Crane operator Excavator operator and JCB operator So my dear friends अगर आप training से related और ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो description में दिये यह नंबर पे आप कॉल या WhatsApp भी कर सकते हैं हमें उमीद है के इस Training Institute का Lab आपको बहत पसंद आया होगा और मैं यह भी बता दू के इस Training Institute में जिस भी ट्रेड में training दिया जाता है उसका भी Lab बहुत अच्छे से setup किया गया है क्यूंकि इस Training Institute में 100% practical training दिया जाता है जो यहां के students को skilled और competent बनाता है जिसके बिना पर यहां के student confidently किसी भी company में जाकर interview देते हैं और individually and independently काम करते हैं और एक successful life गुजारते हैं So my dear friends, अगर आप अपने career को लेकर चिंतित हैं और job के लिए परेशान हैं तो आईए आपको हम training देकर job करने के like बनाएंगे जी हां my dear friends, अगर आप पढ़े लिखे हो या अनपढ़ हो आप सभी का ये अधिकार है कि आप एक काम्याब जिन्दगी गुजारें लेकिन my dear friends, आपको ये ध्यान में रखना चाहिए कि काम्याब जिन्दगी गुजारने के लिए आपके पास एक अच्छे job का होना बहुत जरूरी है और आज के इस competitive technical दुनिया में आपको job तभी मिलेगा जब आपके पास technical knowledge होगा तो आईए आपको हम technical training देकर job करने के like बनाएंगे जी हा my dear friends, अगर आपके पास skill होगा तो आपको job definitely मिनेगा तो आईए काम सीखें और देश-विदेश में नौकरी पाएं इस वीडियो के आखिर में मैं आपसे request करूँगा के अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe कर ले और अगर हमारे Facebook पेज को like नहीं किया है तो जल्दी से like कर ले ताके कोई भी job से related या training से related वीडियो अपलोड होने पर आपको notification मिल जाए और इस वीडियो को share करना तो बिल्कुल ना भूले ताके ये वीडियो हर जरुरत मन तक पहुँच जाए पंक्स वर वाजिंग